इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है अब मुंबई में बस का सफर करने के दौरान मोबाईल पर तीच आवाज में गाने सुनने वालों की अब खेर नहीं जिहां ब्रिहन मुंबई इलक्सी सिटी सप्लाई एंड ट्रांसपोर्ट अंडर टेकिंग बैस्ट अब ऐसे यात यात्रियों पर काहवाई की जाएगी जो बस यात्रा के दौरान बिना येरफोन के अपने मोबाईल पर उची आवाज में कॉंटेन देखते हैं और इसमें अपरात की कंभिरता के अधार पर पुलिस द्वारा आरोपी पर जुर्माना लगा जा सकता है या जेल भी हो सकती ह इसे के साथ बैस प्रसासर ने ये भी बताया कि कई दिनों से और सोचल मीडिया पर कंडक्टरों के जरिये ऐसे लोगों की सिकायते मिल रही थी जो बसों में यात्रा के दौरान मोबाईल पर लाओड कॉंटेन देखते हैं इससे दुसरे यात्रियों को काफी परिसानी होती जिसके चलते बैस प्रसासर ने ये बताया कि सभी ड्राइवर और कंडक्टर्स को इस नए नियम की जानकारी दी जारी और बसों में नियम पालन के लिए दिसा निर्देश लागू किये गए हैं जो लोग नियम तोड़ते हैं उनके खिलाब बॉंबे पुलिस एक्ट के सेक करने पर कारवाई की जाएगी और इसमें पुलिस 1200 रुपे से 5000 रुपे तक का जुर्माना भी लगा सकती है या तीन महीने की जेल भी हो सकती है